मेरे पास है दोस्तों honor 9n। आप देख सकते हैं दोस्तों बैक साइड में नीचे की तरफ honor की ब्रांडिंग है और दोस्तों मॉडल नंबर मैंने आपको बता दिया, मॉडल नंबर है honor 9n। ओके, और दोस्तों आज के इस video में मैं आपको बताने वाला हूं honor 9n का frp bypass करने का यानी कि Google account bypass करने का सबसे ईजी, सबसे सटीक तरीका। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सौरभ और आप देख रहे हैं परफेक्ट मोबाइल सॉल्यूशन। तो चलिए दोस्तों जल्दी से मैं आपको कंफर्म कर देता हूं कि मेरे पास ये जो डिवाइस है honor 9n, ये Google account lock है यानी कि frp lock है। तो इसके लिए मैं सिंपल यहाँ नेक्स्ट पे क्लिक करूंगा, यहाँ से स्किप कर दूंगा, यहाँ से नीचे से आपको एग्री करना है, वंस अगेन आपको एग्री पे क्लिक कर देना है। ओके, यहाँ से आप एग्री कर दें, ज्वाइन लेटर, आपको लेटर पे क्लिक करना है। ओके, यहाँ से नीचे से ये देखिए एग्री टू ऑल है, आप इस पे क्लिक करें। ओके, और यहाँ देखिए दोस्तों, यहाँ पे नीचे की तरफ बैक और स्किप का ऑप्शन है। ओके, तो मैं क्या करता हूँ, मैं सिंपल स्किप के ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ। अब ये देखिए दोस्तों, मैंने जैसे ही स्किप के ऑप्शन पे क्लिक किया तो यहाँ पे देखिए एक मैसेज आ जाता है। मैसेज में नीचे की तरफ देखिए लिखा है please connect to the internet first. तो यहाँ हमें करना क्या होगा दोस्तों, यहाँ हमें अपने डिवाइस को किसी वाईफाई के थ्रू कनेक्ट करना होगा क्योंकि डिवाइस में नेट का चलना जरूरी है। तो यहाँ जल्दी से मैं अपने डिवाइस को किसी वाईफाई के थ्रू कनेक्ट कर लेता हूँ। ओके, डिवाइस हमारी कनेक्ट हो गई, आप देख सकते हैं कनेक्टेड, और ऊपर की तरफ देखिए आपको वाईफाई का सिंबल शो कर रहा है। ठीक है, अब यहाँ से मैं कर दूंगा नेक्स्ट और कुछ सेकंड वेट करिए, आपको पूरी तरह कंफर्म हो जाएगा कि मेरे पास ये जो डिवाइस है honor 9n, ये Google account lock है यानी कि frp lock है। यहाँ पे लिख के आएगा वेरीफाई योर अकाउंट, ये देखिए फाइनली वेरीफाई योर अकाउंट यानी कि डिवाइस हमारी frp lock है। तो वीडियो को बहुत ध्यान से देखिएगा दोस्तों, कोई भी स्टेप आप स्किप नहीं करिएगा। और मेरी इस वीडियो को अगर आप पूरा देख लेते हैं तो यकीन मानिए दोस्तों, आप घर बैठे-बैठे अपने honor 9n का frp lock यानी कि Google account lock remove कर पाएंगे। ओके, तो आपको करना क्या है दोस्तों, ध्यान से देखिएगा, यहां से आपको एक पॉइंट बैक जाना है, सिर्फ और सिर्फ एक पॉइंट। ठीक है, तो हम यहां से एक पॉइंट बैक जाते हैं। ओके, बैक आएंगे तो ये देखिए गूगल सर्विसेज, ये ऑप्शन आपको शो करेगा। आपको करना क्या है, सिंपल यहां मोर पे क्लिक करना है, मोर एक्सेप्ट। ओके, यहां देखिए सेटअप एज न्यू, आप इस पे क्लिक कर दें। ओके, और ये देखिए हुआवे आईडी, ये इंटरफेस आपको शो करेगा। ओके, अब आपको करना क्या है, नीचे आइए तो देखिए दो ऑप्शन है, रजिस्टर्ड और ये फॉरगेट पासवर्ड। आपको सिंपली फॉरगेट पासवर्ड पे क्लिक करना है। ओके, कुछ सेकेंड वेट करेंगे, कुछ सेकेंड वेट करेंगे दोस्तों तो ये इंटरफेस आपको शो करेगा, इंटर योर हुआवे आईडी। ओके, और नीचे की तरफ देखिए ध्यान से छोटा सा लिखा है रिक्वेस्ट अकाउंट चेंज, ये देखिए ब्लू कलर का। ओके, आपको सिंपल करना क्या है, इस ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और कुछ सेकेंड वेट करेंगे। यहाँ पे कुछ सेकेंड वेट करने के बाद अब नीचे आ जाइए। नीचे की तरफ देखिए ब्लू कलर का छोटा सा लिखा है statement about Huawei ID and privacy, ये देखिए छोटा सा ब्लू कलर का लिखा हुआ है, आपको सिंपल इस पे क्लिक कर देना है और यहां भी क्लिक करने के बाद कुछ सेकंड आप वेट करेंगे।
तो उसके बाद आप देखेंगे दोस्तों, ये देखिए statement about Huawei ID and privacy, ये आपका ओपन हो गया। ओके, और ये देखिए बहुत सारे टेक्स्ट आपको यहाँ पे लिखे हुए मिल रहे हैं। ओके, आपको करना क्या है दोस्तों, यहाँ ये जो टेक्स्ट लिखा हुआ है आपको इस टेक्स्ट पे अपनी एक फिंगर ले जाके टच एंड होल्ड करना है। ओके, कैसे करेंगे वो मैं आपको बता रहा हूँ। आप अपनी एक फिंगर ले जाएं किसी भी टेक्स्ट के ऊपर, आप ऐसे कुछ देर तक रखें। ओके, और उसके बाद आप अपनी फिंगर यहाँ से हटा लें। ऐसा करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे देखिए ये इंटरफेस आपको एक नया ऑप्शन यहाँ पे मिल जाएगा, सेलेक्ट ऑल, कॉपी, शेयर और वेब सर्च, ये चार ऑप्शन आपको मिलेंगे। ओके, आपको करना क्या है दोस्तों, थर्ड वाले ऑप्शन पे यानी कि शेयर पे आपको क्लिक करना है। ठीक है, तो चलिए हम सिंपल शेयर पे क्लिक कर देते हैं। जैसे ही आप शेयर पे क्लिक करेंगे तो ये देखिए शेयर के ये सारे ऑप्शन आपके सामने शो करेंगे। ओके, आपको करना क्या है दोस्तों, इन ऑप्शन में से आपको जीमेल पे क्लिक करना है। ये रहा जीमेल, तो आप सिंपल जीमेल पे क्लिक कर दें। ओके, जैसे ही जीमेल पे क्लिक करेंगे तो ये देखिए वेलकम टू जीमेल, ये इंटरफेस आपको शो करेगा। ठीक है, आपको ऐसे स्लाइड कर देना है और उसके बाद यहाँ से डन कर देना है। ओके, अब उसके बाद दोस्तों यहाँ देखिए डन करने के बाद यहाँ देखिए add an email address. Okay, आपको सिंपल इस पे क्लिक करना है। जैसे ही आप ऐड एन ईमेल एड्रेस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ देखिए सेटअप मेल और यहाँ बहुत सारे ऑप्शन आपको देखने को मिल रहे हैं। ओके, आपको करना क्या है दोस्तों, आपको सिंपली क्लिक करना है सेकंड वाले ऑप्शन पे, यानी कि आउटलुक, हॉटमेल एंड लाइव वाले ऑप्शन पे। ओके, तो आप सिंपल इस पे क्लिक करें और थोड़ा सा वेट करें, कुछ सेकंड वेट करेंगे दोस्तों तो ये देखिए माइक्रोसॉफ्ट साइन इन। ओके, तो आपके पास यहां होना चाहिए दोस्तों माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट, आउटलुक अकाउंट होना चाहिए या हॉटमेल का अकाउंट या याहू का अकाउंट होना चाहिए। ओके, आपको यहां करना क्या है दोस्तों, आप किसी अदर डिवाइस का यूज कर लें और अपनी डिवाइस में कोई Microsoft account, Outlook account, Yahoo account या हॉटमेल अकाउंट, इन तीनों में से कोई भी एक अकाउंट आप क्रिएट कर लें। ओके, ये जरूरी है दोस्तों, इस डिवाइस को अनलॉक करने के लिए आपके पास माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट होना चाहिए। ठीक है, तो आप अलग से किसी डिवाइस का यूज करके याहू या हॉटमेल या आउटलुक अकाउंट क्रिएट जरूर कर लें। ठीक है, तो चूंकि मैंने पहले से आउटलुक अकाउंट क्रिएट किया हुआ है तो मैं क्या करूंगा दोस्तों, अपना आउटलुक अकाउंट यहाँ पे ये देखिए ईमेल, फोन आर स्काइपी मैं इसमें ऐड करूंगा। ठीक है, तो मैं अपना आउटलुक अकाउंट यहाँ पे ऐड करता हूँ। अब ये देखिए दोस्तों, मैंने अपना आउटलुक अकाउंट जो है कि यहाँ पे ऐड कर दिया। ठीक है, अब उसके बाद मैं सिंपली यहाँ से नेक्स्ट कर दूंगा। अब ये हमसे पासवर्ड मांगेगा, ये देखिए इंटर पासवर्ड, तो मैं अपने आउटलुक अकाउंट का पासवर्ड यहाँ पे ऐड करूंगा। अब ये देखिए दोस्तों, पासवर्ड मैंने यहाँ पे एंटर कर दिया। अब मैं सिंपली यहाँ पे साइन इन पे क्लिक कर दूंगा। कुछ सेकंड वेट करेंगे, यहाँ पे आपको नो और यस का ऑप्शन आएगा, आपको सिंपली यस पे क्लिक कर देना है और कुछ सेकंड वेट करना है। ये देखिए साइन इन हो रहा है, ये जो आउटलुक अकाउंट है इस डिवाइस में साइन इन हो रहा है। आप कुछ सेकंड वेट कर लें।
ओके, यहाँ से नीचे से आपको नेक्स्ट कर देना है, ठीक है। यहाँ से फिर से आपको नेक्स्ट कर देना है। और अब क्या हुआ दोस्तों, ये जो आउटलुक अकाउंट है इस डिवाइस में साइन इन हो चुका है, ठीक है। जब साइन इन हो जाएगा तो आपको यहाँ पे अकाउंट शो करेगा। ये देखिए अकाउंट शो कर रहा है। ओके, आपको सिंपली करना क्या है दोस्तों, नीचे की तरफ देखिए टेक मी टू जीमेल है, आप सिंपल इस पर क्लिक कर दें। ओके, जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे दोस्तों तो ये इंटरफेस आपको शो करेगा। ओके, अब उसके बाद आपको करना क्या है दोस्तों, ऊपर की तरफ देखिए थ्री डॉट का ऑप्शन है। ओके, आप सिंपल थ्री डॉट पे क्लिक करें। ओके, और उसके बाद यहाँ देखिए ये सारे ऑप्शन आपको शो करेंगे, आपको सिंपली सेटिंग पे क्लिक कर देना है। तो आप सिंपल सेटिंग पे क्लिक कर दें। ओके, सेटिंग पे क्लिक करेंगे तो ये इंटरफेस आपको शो करेगा। ओके, अब फिर से आपको थ्री डॉट पे फिर से आपको क्लिक करना है, तो फिर से आप थ्री डॉट पे क्लिक करें। ओके, अब देखिए यहाँ पे दो ऑप्शन शो कर रहा है, आपको करना क्या है, ऊपर वाले ऑप्शन पे यानी कि मैनेज अकाउंट्स पे आपको क्लिक कर देना है। तो आप मैनेज अकाउंट्स पे क्लिक कर दें। जैसे ही आप मैनेज अकाउंट्स पे क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे देखिए अकाउंट्स और यूजर एंड अकाउंट्स ये ऑप्शन आपको शो करेगा, ठीक है। आपको करना क्या है, सिंपल जस्ट वंस पे क्लिक कर देना है। तो आप जस्ट वंस पे क्लिक कर दें और जैसे ही आप जस्ट वंस पे क्लिक करेंगे दोस्तों, फाइनली आप देखेंगे दोस्तों यहाँ देखिए आपके डिवाइस की जो मेन सेटिंग है, ये देखिए डिवाइस की मेन सेटिंग ओपन हो जाएगी, ठीक है। मैं आपको मॉडल नंबर दिखा देता हूँ, यहाँ मैं अबाउट में आता हूँ और यहाँ देखिए model number Honor 9N। Okay, तो यहाँ दोस्तों आपने देखा डिवाइस की जो मेन सेटिंग है वो फाइनली ओपन हो गई। ओके, और अब आपको करना क्या है दोस्तों, अब यहाँ दोस्तों बिल्कुल नीचे की तरफ आपको देखिए एक ऑप्शन मिलता है सिस्टम, तो आप सिंपल सिस्टम पे क्लिक करें। ओके, सिस्टम पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है आपको, ये देखिए रीसेट का ऑप्शन। ओके, तो आप सिंपली रीसेट वाले ऑप्शन पे क्लिक करें। ओके, और रीसेट पे क्लिक करने के बाद यहाँ देखिए आपको तीन ऑप्शन मिलता है। ओके, आपको करना क्या है दोस्तों, यहाँ पे आपको सिंपली क्लिक करना है रीसेट ऑल सेटिंग पे। ध्यान दें, आपको सिंपली क्लिक करना है रीसेट ऑल सेटिंग पे। तो ये रहा रीसेट ऑल सेटिंग, आप इस पे क्लिक करें। ओके, और उसके बाद नीचे देखिए ब्लू कलर का लिखा है रीसेट ऑल सेटिंग्स, आप इस पे क्लिक करें। ओके, वंस अगेन ये देखिए रेड हो गया, आपको फिर से इस पे क्लिक करना है। ओके, ये देखिए रीसेटिंग, तो ये करेगा क्या दोस्तों, आपके डिवाइस की सिस्टम सेटिंग को रिस्टोर कर देगा। ये देखिए रिस्टोर हो रहा है, आप कुछ सेकंड वेट करें ये रीसेटिंग कंप्लीट होने तक। वीडियो को ध्यान से देखिएगा दोस्तों, कोई भी स्टेप आप स्किप नहीं करिएगा। और यकीन मानिए अगर वीडियो आपने पूरा देख लिया तो बहुत आसानी से आप Honor 9N का FRP lock यानी कि Google account lock remove कर सकते हैं, ठीक है। ये देखिए डिवाइस की जो सिस्टम सेटिंग है रिस्टोर हो चुकी है, ठीक है। ये देखिए रिस्टोर हो गया, फिर से हमारी डिवाइस बैक आ गई। ओके, अब आपको करना क्या है, जब आपके डिवाइस की सिस्टम सेटिंग रिस्टोर हो जाए तो अब आपको डिवाइस को रिबूट कर देना है, ठीक है। तो आप फाइनली यहाँ पावर बटन को प्रेस करें और डिवाइस को यहाँ रिस्टार्ट कर दें यानी कि रिबूट कर दें, ठीक है। तो मैं यहाँ डिवाइस को रिस्टार्ट कर देता हूँ।
डिवाइस हमारी रिस्टार्ट हो गई और अब आप वेट करिए डिवाइस को पूरी तरह से एक्टिव होने के लिए, चालू होने के लिए। ये देखिए डिवाइस हमारी ऑन हो गई। आपको वेट करना है कंप्लीटली इसे पूरी तरह से एक्टिव होने तक। दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बता रहा हूं honor 9n का frp bypass करने का तरीका, यानी कि Google account bypass करने का सबसे ईजी, सबसे सटीक तरीका। और मुझे उम्मीद है दोस्तों कि मेरी इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप बहुत आसानी से अपने honor 9n को घर बैठे-बैठे अनलॉक कर पाएंगे। ये देखिए डिवाइस हमारी रिबूट होने के बाद पूरी तरह से एक्टिव हो चुकी है। ये देखिए, ओके, फाइनली डिवाइस हमारी एक्टिव हो गई। कुछ सेकंड वेट करिए, ये देखिए पूरी तरह से एक्टिव हो गई। ओके, अब देखिए यहाँ पे किसी भी टाइप का लॉक शो नहीं कर रहा है, लेकिन अभी रुकिए दोस्तों, अभी आपको एक काम और करना है। जब आपकी डिवाइस पूरी तरह से एक्टिव हो जाए तो अब आपको करना क्या है, डिवाइस को रीसेट करना है, मैनुअली रीसेट करना है, ठीक है। अभी आपने डिवाइस का सिस्टम सेटिंग रिस्टोर किया, डिवाइस आपकी एक्टिव हो गई, लेकिन अभी आपको डिवाइस को रीसेट करना है, ठीक है। डिवाइस आपकी अनलॉक हो गई है, लेकिन आपको डिवाइस को रीसेट करना बहुत जरूरी है। कैसे करेंगे, आप आए डिवाइस की मेन सेटिंग में। ओके, सेटिंग में आने के बाद वंस अगेन आपको नीचे की तरफ, अ, सेम ऑप्शन सिस्टम मिलेगा, तो आप सिस्टम पे क्लिक करें। ओके, और उसके बाद यहाँ पे लास्ट ऑप्शन रीसेट जो आपने पहले क्लिक किया था, सेम आप रीसेट पे क्लिक करें। ओके, और अब आपको करना क्या है, फैक्ट्री डेटा रीसेट करना है। ओके, तो आप फैक्ट्री डेटा रीसेट पे क्लिक करें। ओके, यहाँ देखिए रीसेट फोन का ऑप्शन है, आप इस पे क्लिक करें। ओके, वंस अगेन ये रेड हो गया, आपको फिर से इस पे क्लिक कर देना है, ठीक है। ये देखिए इरेजिंग, ठीक है। तो आपको डिवाइस को मैनुअल रीसेट करना है। डिवाइस आपकी एक्टिव हो चुकी थी, लेकिन उसके बाद भी आपको डिवाइस को मैनुअल रीसेट करना है। ओके, फिर से आपकी डिवाइस यहाँ रिबूट होगी, रिबूट होने के बाद फिर से स्टार्ट होगी, ठीक है। ये देखिए रिबूट हो गई, फिर से स्टार्ट होगी। तो सेम उसके बाद आपको सेटअप कर लेना है, ठीक है। तो फिलहाल के लिए पूरा ऑन होने दीजिए, उसके बाद मैं सेटअप करके आपको दिखाता हूँ। दोस्तों वीडियो को बहुत ध्यान से देखिएगा। मैंने आपको बताया दोस्तों कि अगर आप वीडियो को पूरा देख लेते हैं तो आपकी डिवाइस का frp यानी कि गूगल अकाउंट बहुत आसानी से bypass हो जाएगा। दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बता रहा हूं honor 9n का frp lock यानी कि Google account lock remove करने का तरीका। और मुझे पूरा उम्मीद है दोस्तों कि मेरी इस वीडियो को देखने के बाद आप बहुत आसानी से अपने honor 9n का frp lock यानी कि Google account lock remove कर पाएंगे। तो दोस्तों एक छोटी सी रिक्वेस्ट है आपसे, अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगती है, हेल्पफुल लगती है, तो प्लीज़ दोस्तों आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। बगल में जो बेल आइकन है उसे प्रेस करें ताकि आने वाली नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। यहाँ देखिए दोस्तों फैक्ट्री रीसेट, तो ये हमने डिवाइस को रीसेट किया, तो अभी ये फैक्ट्री रीसेट हो रहा है। उसके बाद डिवाइस ऑन होगी और ये प्रोसेस होने में दो से तीन मिनट वक्त लग सकता है। वीडियो को मैं थोड़ा सा स्किप करूंगा, लेकिन पूरा मेथड मैंने आपको बता दिया। इसके बाद डिवाइस आपकी ऑन होगी और उसके बाद मैं सेटअप करके कंप्लीटली आपको दिखाऊंगा। एक चीज़ और दोस्तों, आप अपनी प्रॉब्लम मुझसे शेयर कर सकते हैं। आप अपनी प्रॉब्लम आप हमारे यूट्यूब वीडियो के कमेंट बॉक्स में टाइप करिए, मुझसे शेयर करिए, मैं जल्द से जल्द आपको बेहतर से बेहतर सोल्यूशन देने की कोशिश करूंगा।
आप इंस्टाग्राम का यूज करके अपनी प्रॉब्लम मुझसे शेयर कर सकते हैं। इंस्टाग्राम का लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड किया हुआ है, आप वहां जाइए, मुझे फॉलो करिए और अपनी प्रॉब्लम डायरेक्टली मुझसे शेयर करिए। मैं जल्द से जल्द आपकी बेहतर से बेहतर हेल्प करने की कोशिश करूंगा। तो फाइनली दोस्तों रीसेट कंप्लीट हुआ, डिवाइस हमारी फिर से पावर ऑफ हुई, फिर से ऑन हुई, ठीक है। तो अभी आपको वेट करना है डिवाइस को फिर से पूरी तरह से एक्टिव होने तक। यहाँ वीडियो को दोस्तों मैं थोड़ा सा स्किप करूंगा क्योंकि वीडियो काफ़ी जो है कि लॉन्ग हो जाएगी। तो डिवाइस को हमने जो है कि रीसेट किया और रीसेट करने के बाद डिवाइस फिर से एक्टिव हुई। अब एक्टिव होने में दो से तीन मिनट वक्त यहाँ पे लगना है, तो मैं वीडियो को थोड़ा सा स्किप कर दूंगा और आगे का प्रोसेस मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ दोस्तों फाइनली कुछ मिनट वेट करने के बाद डिवाइस हमारी रिबूट होकर पूरी तरह से एक्टिव हो चुकी है। ओके, अब आपको सेटअप कर लेना है, तो चलिए मैं सेटअप करके दिखा देता हूँ। तो सेटअप करने के लिए नीचे की तरफ ये देखिए नेक्स्ट का ऑप्शन है, आप नेक्स्ट पे क्लिक करें। ओके, यहाँ से नीचे से आपको इस ऑप्शन को स्किप कर देना है। ओके, उसके बाद आप एग्री कर दें। ओके, वंस अगेन आपको फिर से एग्री पे क्लिक करना है। ओके, यहाँ देखिए डिसएग्री, एग्री, आपको फिर से एग्री पे क्लिक करना है। यहाँ देखिए ज्वाइन लेटर, आपको लेटर पे क्लिक करना है। ओके, यहाँ नीचे से देखिए एग्री टू ऑल का ऑप्शन है, आप इस पे क्लिक कर दें। ओके, और यहाँ देखिए फाइनली दोस्तों स्किप का ऑप्शन है। तो पहले क्या होता था दोस्तों, जब हम स्किप के ऑप्शन पे क्लिक करते थे तो यहाँ बोलता था कि आप वाईफाई से कनेक्ट करिए, लेकिन अब देखिए अब ऐसा नहीं बोलेगा क्योंकि हमारे डिवाइस का FRP पूरी तरह से bypass हो चुका है। ठीक है, तो फाइनली हम स्किप के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। ओके, और ये देखिए मोर मोर एक्सेप्ट, यहाँ पे वाईफाई कनेक्ट करने को नहीं बोला, यानी कि हमारे डिवाइस का FRP bypass हो चुका है। ठीक है, आपको यहाँ सेटअप एज न्यू पे क्लिक कर देना है। ओके, यहाँ बैक स्किप, आप स्किप के ऑप्शन पे क्लिक करें, कैंसल, ओके, आपको यहाँ से ओके कर देना है। यहाँ से not now का ऑप्शन है, आप इस पर क्लिक कर दें। ओके, वंस अगेन यहाँ पे देखिए पैटर्न, पिन, पासवर्ड, फिंगरप्रिंट का ऑप्शन है, आप इस ऑप्शन को नीचे से स्किप कर दें। ओके, और ये देखिए फाइनली नीचे की तरफ गेट स्टार्ट का ऑप्शन आ गया, आप सिंपल गेट स्टार्ट पे क्लिक कर दें। ओके, और ये देखिए फाइनली ये एंड्रॉयड सेटअप कंप्लीट करने के बाद आप देख सकते हैं दोस्तों हमारी डिवाइस Honor 9N पूरी तरह से एक्टिव हो गई और डिवाइस का जो FRP lock है दोस्तों वो फाइनली डीएक्टिवेट हो गया, हमारी डिवाइस पूरी तरह से अनलॉक हो गई। तो दोस्तों ये ट्रिक आपको कैसी लगी, ये वीडियो आपको कैसा लगा दोस्तों, प्लीज़ दोस्तों आप इस वीडियो के बारे में अपनी राय मुझसे जरूर शेयर करिएगा। और दोस्तों एक छोटी सी रिक्वेस्ट फिर से आपसे करूंगा कि अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगती है, हेल्पफुल लगती है, तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिएगा और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। बगल में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस करिएगा ताकि आने वाली नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो दोस्तों वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you so much.